केजरिवाल सरकार का बड़ा धमाल ऐसा करने वाला दिल्ली होगा देश का पहला राज्य देश की राजधानी दिल्ली में आम आदमी पार्टी की सत्ताधारी सरकार ने एक बड़ा कदम उठाया है सरकार ने ये कदम जन सुविधाओं को ध्यान में रखते हुए उठाया है बता दे की दिल्ली सरकार ने फैसला किया है कि सरकारी सेवाओं के लिए अब लोगों को सरकारी दफ्तरों के चक्कर नहीं काटने पड़ेगे बलकि सरकार ये सेवाओं खुद आपके घर तक पहुंचाएगी इन सरकारी सेवाओं में राशन कार्ड, मेरेज सर्टिफिकेट, ड्राइविंग लाइसेंस जैसी सेवाओं को शामिल किया गया है इन सरकारी सेवाओं की होम डिलिवरी एक मुबाइल सेवक के माध्यम से की जाएगी ये मुबाईल सेवक सरकार द्वारा नियुक्त किया जाएगा जिसे आप अपनी सुविधानुसार घर बुला सकेंगे. ये मुबाईल सेवक आपके घर से वो सभी जरूरी कागजी कार्यवाई पूरी करेगा जिस सरकारी सेवा के लिए आप आवेदन करेंगे. कागजी कार्यवाई पूरी करने के बाद एक निर्धारित समय के अंदर वही मुबाइल सेवक आपके पते पर आवेदन किये गए सरकारी दस्तावेज सेवा को पहुचा देगा ये स्कीम दिल्ली में 10 सितंबर से लागू हो रही है शुरुआती दौर में पहले महीने के लिए इसमें 40 सरकारी सेवाओं को शामिल किया गया है इसके बाद अक्टूबर में इसमें 40 और से वाओं को जोड़ा जाएगा अक्टूबर के बाद हर महीने 30-30 सेवाओं को इसमें शामिल किया जाएगा दिल्ली सरकार द्वारा लाई जा रही है योजना देश की पहली ऐसी योजना होगी ऐसा पहली बार होगा जब कोई राजे अपनी सेवाओं की होम डिलिवरी करेगा